स्टूडेंट, हम चैप्टर सेकंड पॉलिनोमियल यानी बहुपद की अब exercise 2.4 करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट मैं आपको इसमें गुणनखंड प्रमेय है जो समझाना चाहती हूँ वो क्या है। यदि px घात n greater than equal to one वाला एक बहुपद हो और a कोई वास्तविक संख्या हो तो x माइनस एक a जो होता है वो px का एक गुणनखंड होता है। कब? यदि pa बराबर हो ज़ीरो। कहने का मतलब क्या है स्टूडेंट, जैसे मान लो मैंने एक बहुपद लिख दिया x का स्क्वायर माइनस फोर, ये क्या है, बहुपद है। मैं कहती हूँ कि x माइनस टू जो है इसका x माइनस फोर का गुणनखंड है। ये कब होगा गुणनखंड? यदि मेरे पास x जो है वो किसके बराबर हो, दो के, मतलब x माइनस दो को मैं ज़ीरो रखूं तो x किसके बराबर हो, दो के। A, इन्होंने यहाँ a लिख दिया, a कोई भी संख्या हो सकती है, कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है, एक दो तीन चार, तो कोई भी आपको बहुपद दे रखा हो, इसका मान लो मैंने ये x माइनस ए एक गुणनखंड लिखा है, ये कब गुणनखंड होगा? यदि x जो होगा वो किसके बराबर होगा, a के। अब स्टूडेंट इसका ये पहला पार्ट, दूसरे पार्ट में ये क्या कहना चाह रहा है, इसका उल्टा हो जाए, यदि पी ए बराबर ज़ीरो होता है, पी ए बराबर क्या होता है, ज़ीरो होता है, कब? यदि x माइनस ए पी एक्स का एक गुणनखंड हो। मैं कहती हूँ x माइनस दो जो है वो बराबर है ज़ीरो के, ये कब ज़ीरो होगा? यदि x माइनस दो जो है, x माइनस दो जो है वो किसके बराबर है, पी ए का मतलब यहाँ आपको a जो है वो क्या दी हुई है, कोई वास्तविक संख्या दी हुई है। पी ए बराबर ज़ीरो होता है यदि x माइनस ए मतलब x माइनस दो जो है वो पी एक्स का, x का स्क्वायर माइनस फोर का क्या है, एक गुणनखंड है। तो यहाँ से स्टूडेंट x माइनस दो ज़ीरो है तो x का मान कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अगर यहाँ मैं दो रखूँ तो दो का स्क्वायर माइनस चार, दो का स्क्वायर चार, चार माइनस चार कितना होगा, ज़ीरो। तो अगर हमारे पास x माइनस दो ज़ीरो है मतलब x दो के बराबर है पड़ा, तो x माइनस दो इसका क्या आएगा, एक गुणनखंड आएगा, मतलब इसका अपोजिट भी क्या होगा, सही होगा। अब हम इसकी क्या करते हैं, एक्सरसाइज। तो स्टूडेंट 2.4 का फर्स्ट क्वेश्चन है, बताइए कि निम्नलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का गुणनखंड x प्लस एक है। तो स्टूडेंट हम इसको कैसे करेंगे, फर्स्ट पार्ट है, हम निकालेंगे x प्लस एक के शून्यक।
सबसे पहले ये निकाल लीजिए, x प्लस एक बराबर ज़ीरो, तो x क्या हो जाएगा, माइनस का एक। अब पहले भाग में आपको बहुपद क्या है दिया हुआ है, x का cube plus x square plus x plus एक में x बराबर माइनस एक रखने पर। अभी हमने गुणनखंड फॉर्म में पढ़ा है स्टूडेंट, उसमें क्या था, अगर ये इसके बराबर ज़ीरो के बराबर आ जाता है तो ये इसका गुणनखंड होगा, नहीं तो गुणनखंड नहीं होगा। x की जगह माइनस एक रखिए, माइनस एक का घन प्लस माइनस एक का स्क्वायर प्लस x की जगह माइनस एक प्लस एक। माइनस एक का घन स्टूडेंट कितना होगा, माइनस एक, मैंने पहले भी बताया था। माइनस एक के घन को कैसे करेंगे, माइनस एक गुना माइनस एक गुना माइनस एक, माइनस माइनस प्लस एक प्लस माइनस माइनस, तो माइनस का एक प्लस माइनस एक का वर्ग क्या होगा, प्लस का एक प्लस माइनस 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 का एक प्लस का एक। ये हो गया स्टूडेंट माइनस का एक प्लस का एक माइनस का एक प्लस का एक। माइनस एक से प्लस एक कट गए, माइनस एक से प्लस एक, प्लस माइनस माइनस होते हैं, तो ये स्टूडेंट हमारे पास क्या आ गया, ज़ीरो। तो x प्लस एक जो है वो जो हमें बहुपद दिया हुआ है, बहुपद क्योंकि ये ज़ीरो के बराबर आ गया, x की cube plus x square plus x plus एक का गुणनखंड है। नेक्स्ट पार्ट है स्टूडेंट इसका, सेकंड पार्ट है स्टूडेंट इसका, x की फोर प्लस x का cube plus x square plus x plus one. इसमें हमें x का मान वही रखना है माइनस एक, क्योंकि यही बताना है गुणनखंड है या नहीं है। में x बराबर माइनस एक रखने पर, तो x की जगह माइनस एक करिए, माइनस एक का चार प्लस माइनस एक की तीन प्लस माइनस एक का स्क्वायर प्लस माइनस का एक प्लस का एक। माइनस एक की चार स्टूडेंट कितनी आएगी, माइनस एक को कितनी बार गुना करोगे, चार बार। माइनस माइनस प्लस एक गुना माइनस माइनस प्लस एक, एक गुना एक कितना हो जाएगा, एक। अगर सम संख्याओं में माइनस के निशान है तो वो प्लस का रहेगा, मतलब दो चार छः आठ इस तरह माइनस के निशान है तो वो प्लस का रहेगा। अगर विषम संख्याओं में माइनस का निशान है तो वो किसका रहेगा, माइनस का। विषम में मतलब एक तीन पाँच सात इस तरह से। तो ये सम संख्या में माइनस का निशान है ना, तो ये प्लस का एक आएगा।
ये विषम में माइनस का निशान है तो माइनस का एक आएगा, ये सम में माइनस का निशान है तो माइनस प्लस का एक आएगा, और ये प्लस माइनस क्या हो जाएंगे, माइनस का एक है ये प्लस का एक, एक प्लस माइनस माइनस का एक, ये प्लस का एक, ये प्लस माइनस माइनस का एक और ये प्लस का एक। प्लस का एक से माइनस का एक कट गया, प्लस के एक से माइनस का एक कट गया, कितना आंसर आ गया, एक, जो बराबर नहीं है किसके, ज़ीरो के। क्योंकि हमने गुणनखंड प्रमेय में क्या पढ़ा है कि गुणनखंड कब होता है, अगर पी ए किसके बराबर हो, ज़ीरो के, ज़ीरो के बराबर नहीं है तो आप क्या लिखोगे, जो x प्लस वन है वो दिए हुए बहुपद, कौन सा बहु बहुपद है, x की फोर प्लस x की तीन plus x square plus x plus one का गुणनखंड नहीं है। नेक्स्ट पार्ट देखिए स्टूडेंट, इसका थर्ड पार्ट है स्टूडेंट, उसी तरह x प्लस एक के शून्य लिखेंगे हम, मतलब x प्लस एक बराबर ज़ीरो रखा तो x का मान क्या आ गया, माइनस एक। अब ये दिया हुआ बहुपद क्या है, x की चार प्लस तीन एक्स की तीन प्लस तीन x square plus x plus एक में x बराबर माइनस एक रखने पर, तो x की जगह रखिए माइनस एक, माइनस एक की चार प्लस तीन गुना माइनस एक की तीन प्लस तीन गुना x की जगह माइनस एक प्लस x की जगह माइनस एक प्लस एक, माइनस एक की चार स्टूडेंट, क्योंकि ये सम में है माइनस का निशान तो प्लस एक हो जाएगा। ये विषम में है, यहाँ विषम घात है ना, विषम में माइनस का निशान है तो माइनस एक हो जाएगा। मैंने आपको समझाया भी है अभी। तीन गुना सम संख्या में है माइनस का साइन तो प्लस का एक रहेगा, प्लस माइनस माइनस का एक और प्लस का एक, एक प्लस माइनस माइनस तीन एकम तीन, ये प्लस का तीन, ये माइनस का एक और ये प्लस का एक, ये प्लस का एक, ये माइनस का एक आपस में कट जाएंगे, ये माइनस का तीन प्लस का तीन प्लस माइनस माइनस आपस में कट जाएंगे। कितना रह गया हमारे पास, प्लस का एक, जो बराबर नहीं है किसके, ज़ीरो के। अब ज़ीरो के बराबर नहीं आया तो इसका मतलब गुणनखंड नहीं है। तो क्या लिखोगे, x प्लस एक दिए हुए बहुपद, क्या बहुपद है, x की चार प्लस तीन एक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का square plus x plus one का गुणनखंड नहीं है।
का गुणनखंड नहीं है। फोर्थ पार्ट देखिए स्टूडेंट क्या है इसका। स्टूडेंट हमें दिया हुआ बहुपद क्या है, x प्लस एक के शून्य एक उसी तरह है, x का मान आ गया माइनस एक, दिया हुआ बहुपद क्या है, दिए हुए बहुपद x की तीन माइनस एक्स का स्क्वायर माइनस दो प्लस वर्गमूल दो एक्स प्लस वर्गमूल दो में x बराबर माइनस एक रखने पर। रखिए इसमें माइनस एक का घन माइनस माइनस एक का स्क्वायर माइनस दो प्लस वर्गमूल दो, एक्स की जगह आएगा माइनस का एक प्लस वर्गमूल दो, माइनस एक का घन स्टूडेंट उसी तरह विषम संख्या है ना घात माइनस में तो माइनस एक रहेगा, सम संख्या है घात तो माइनस एक का प्लस एक हो जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई करो माइनस माइनस क्या हो जाएंगे प्लस हो जाएंगे दो, ये x है ना स्टूडेंट हमारे पास, दो प्लस वर्गमूल दो, x की जगह माइनस एक रखा था, माइनस माइनस प्लस दो प्लस वर्गमूल दो, और ये क्या है स्टूडेंट प्लस वर्गमूल दो, माइनस माइनस स्टूडेंट क्या होता है प्लस, लेकिन निशान किसका आता है माइनस का, माइनस के दो प्लस के दो, वर्गमूल दो और वर्गमूल दो मिलके कितने हो जाएंगे दो वर्गमूल दो, माइनस दो से प्लस दो कट गए, हमारे पास आंसर क्या आ गया दो वर्गमूल दो, जो बराबर नहीं है किसके ज़ीरो के, ज़ीरो के बराबर नहीं है तो क्या लिखोगे x प्लस वन दिए हुए बहुपद, क्या बहुपद दिया था x की तीन माइनस एक्स का स्क्वायर माइनस दो प्लस वर्गमूल दो एक्स प्लस वर्गमूल दो का गुणनखंड नहीं है, ये इसका गुणनखंड नहीं है। नेक्स्ट देखिए सेकंड सम है स्टूडेंट, प्रत्येक स्थिति में हमें बताना है गुणनखंड प्रमेय का प्रयोग करके जी एक्स बी पी एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं है। तो फर्स्ट पार्ट है स्टूडेंट इसका, हम क्या निकालते हैं जी एक्स के शून्यक निकालते हैं, मतलब हम x प्लस एक को किसके बराबर रखेंगे ज़ीरो के, तो x हो जाएगा माइनस का एक। अब स्टूडेंट दिया हुआ बहुपद हमें क्या है दो एक्स की तीन प्लस एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस एक, इसमें हम x की जगह क्या रखेंगे माइनस का एक, दो गुना माइनस एक का घन प्लस माइनस एक का स्क्वायर माइनस दो गुना माइनस एक माइनस एक, दो गुना माइनस का घन माइनस आएगा, माइनस का एक आएगा, माइनस एक का वर्ग प्लस का एक हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस माइनस एक, प्लस माइनस माइनस दो एकम दो, प्लस का एक, ये प्लस का दो, ये माइनस का एक, प्लस का एक माइनस का एक कट जाएंगे आपस में, ये माइनस का दो ये प्लस का दो आपस में कट जाएंगे, कितना आ गया ज़ीरो। ज़ीरो आ गया तो आप क्या लिखोगे, जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है, क्योंकि गुणनखंड पर में हमने करी है, अगर पी एक्स ज़ीरो आ जाता है तो जी एक्स जो है वो पी एक्स का गुणनखंड है। सेकंड पार्ट देखिए इसका, सेकंड पार्ट है स्टूडेंट, जी एक्स दिया है आपको x प्लस दो, हम इसके शून्यक निकालेंगे तो x प्लस दो को किसके बराबर रखोगे, ज़ीरो के, x का मान आ जाएगा माइनस के दो। अब बहुपद क्या दिया है, पी एक्स, पी एक्स है आपके पास x की तीन प्लस तीन एक्स का स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक में x बराबर माइनस दो रखने पर, तो x की जगह रखिए माइनस दो, माइनस दो का घन प्लस तीन गुना माइनस दो का स्क्वायर प्लस तीन गुना माइनस के दो प्लस का एक। माइनस दो का घन स्टूडेंट कितना होगा, माइनस का आठ, क्योंकि जो हमारे पास घात है वो विषम है तो माइनस का साइन ऐसे का ऐसे रहेगा। तीन गुना माइनस दो का वर्ग होगा प्लस का चार, प्लस माइनस माइनस तीन दूनी छः प्लस का एक, माइनस के आठ प्लस तीन चौके बारह माइनस के छः प्लस एक, ये प्लस के ये प्लस के, बारह और एक क्या हो जाएंगे तेरह, ये माइनस ये माइनस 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 प्लस, लेकिन साइन किसका आता है माइनस का, आठ और छः कितने होंगे चौदह, तो प्लस का आगे लिखने की ज़रूरत नहीं होती, प्लस माइनस माइनस चौदह में से तेरह जाएंगे एक, बड़ा किसका है माइनस का, ये ज़ीरो के बराबर नहीं है तो आप क्या लिखोगे जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड नहीं है, क्योंकि अगर पी एक्स ज़ीरो आता है तो ही गुणनखंड होगा, जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड नहीं है। अब हम इसका थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट है स्टूडेंट, जी एक्स दिया है आपको x माइनस तीन, हम इसके शून्यक निकालेंगे, मतलब x माइनस तीन बराबर किसके रखेंगे ज़ीरो के, तो x हो जाएगा तीन। बहुपद पी एक्स बराबर x की तीन माइनस चार x square plus x plus छः में x बराबर तीन रखने पर, तो x की जगह तीन रखो, तीन का घन माइनस चार गुना तीन का स्क्वायर प्लस तीन प्लस छः। तीन का घन स्टूडेंट कितना होगा, तीन को कितनी बार गुना करोगे, तीन बार, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन तीन नौ, नौ तीन सताईस, सताईस माइनस चार गुना तीन का वर्ग कितना होगा, नौ प्लस तीन प्लस छः, सताईस माइनस चार निम छत्तीस प्लस तीन प्लस छः। तो स्टूडेंट ये हो गए, सताईस में से छत्तीस घटा लीजिए, प्लस माइनस माइनस नौ आ जाएंगे, बड़ा साइन, बड़े के आगे किसका निशान है, माइनस का, तो ये माइनस का नौ हो जाएगा। छत्तीस में से सताईस जाएंगे, नौ हो जाएंगे ना आपके पास, और बड़े के आगे माइनस का निशान है तो माइनस का, प्लस प्लस क्या होंगे, प्लस छः और तीन नौ, माइनस के नौ से प्लस का नौ कट गया, क्या आ गया, ज़ीरो, ज़ीरो आ गया। तो क्या लिखोगे, जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है। तो स्टूडेंट ये है इसका सेकंड क्वेश्चन। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइएगा। Thank you student.